नमस्कार दोस्तों, Anil classes YouTube चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज अपन पढ़ेंगे सादृश्यता। पिछला टॉपिक अपन ने पढ़ा था वर्गीकरण, और आज का अपना टॉपिक है वो है सादृश्यता। तो यदि आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और नीचे जो आपको लाइक का बटन दिखाई दे रहा है लाइक करें। और यदि आपको लगता है कि हमारे द्वारा पढ़ाई गई क्लास अच्छी नहीं है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर इससे संबंधित सुधार के बारे में भी लिख सकते हैं। तो आइए चलते हैं, आज की क्लास शुरू करते हैं। आपको दिखाई दे रहा है सादृश्यता। सादृश्यता का मतलब होता है समान शब्द छांटना। आप निर्देश देख रहे हैं, समान शब्द छांट कर लिखना है। तो जिस प्रकार से स्याही का संबंध पेन से है, वैसे ही रक्त का संबंध किससे है? आपको अच्छे से पता होगा कि स्याही होती है वो पेन के अंदर चलती है। स्याही होती है वो किसमें चलती है? पेन में, यानी पेन के अंदर स्याही चलती है। इसी प्रकार रक्त किसमें चलता है? अपन देखेंगे रोग है पहला ऑप्शन, तो रोग तो रक्त की कमी से हो सकता है, तो इसका मतलब अपना ये ऑप्शन नहीं हो पाएगा। सिराएं, आपको पता होगा कि सिराएं और धमनियां हैं जो शरीर के अंदर अपने एक नलियां टाइप लगी हुई होती है, उनके अंदर रक्त चलता है। तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा कि रक्त का संबंध है वो सिराएं और धमनियों से है। लेकिन अभी अपन आगे बढ़ते हैं। चिकित्सक, चिकित्सक होता है वो रक्त संबंधित या अन्य रोगों का इलाज करने का काम करता है। और अस्पताल है तो अस्पताल के अंदर भी रक्त होता है, लेकिन जैसा संबंध पेन और स्याही का है वैसा संबंध रक्त का अस्पताल से नहीं है, क्योंकि किसी अस्पताल के अंदर रक्त हो भी सकता है नहीं भी हो। लेकिन पेन जिस प्रकार बिना स्याही के नहीं चल सकता, इसी प्रकार रक्त सिराओं के अंदर हमेशा चलता है। सिराएं होती है वो बिना रक्त के नहीं हो सकती। ठीक है, सिराओं के अंदर रक्त हमेशा होता ही है और चलता है, वैसे ही पेन के अंदर स्याही से पेन चलता है। ठीक है, तो इस तरह से अपना सही उत्तर हो गया, वो हो गया सिराएं। ठीक है, अब अपन चलते हैं, इस सवाल को आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, एक बार और देख लेते हैं। जिस प्रकार से स्याही पेन में होती है और पेन स्याही से चलता है, वैसे ही रक्त सिराओं में होता है और सिराओं के अंदर रक्त चलता है। चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल अपना है, विधायक विधानसभा क्षेत्र से संबंधित है, उसी प्रकार सरपंच किससे संबंधित है? आप देख रहे होंगे कि विधायक होता है वह विधानसभा के अंदर बैठता है या विधानसभा के अंदर विधायक होते हैं। उसी प्रकार से सरपंच किसमें होता है? तो आपका सीधा सा जवाब होगा सरपंच किसका होता है भाई? गांव का। और गांव को क्या कहते हैं? ग्राम। लेकिन यह मामला बहुत पेचीदा है, आपको अच्छे से पहले सीधा ही उत्तर नहीं देना है, आपको सवाल को पढ़ना है। तहसील आपको पता है, इसका सरपंच से ज्यादा लेना देना नहीं है। ग्राम, ढाणी, ढाणी आपने देखा होगा घर को कहते हैं, तो घर का कोई सरपंच नहीं होता, घर का तो सरपंच मुखिया ही होता है, इसलिए वो सरपंच नहीं है। पंचायत एक और ऑप्शन है। अब आपको पंचायत और ग्राम के अंदर भेद करना आना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि सरपंच होता है वो ग्राम का होता है कि पंचायत का होता है। तो ग्राम आजकल राजस्व ग्राम को कहते हैं। ग्राम होते हैं वो एक पंचायत के अंदर सात आठ दस ग्राम हो सकते हैं। तो ग्राम है वो राजस्व ग्राम है और यहाँ का सरपंच नहीं होता। सरपंच किससे संबंधित है भाई? सरपंच है वो पंचायत से संबंधित है, क्योंकि ग्राम पंचायत का सरपंच होता है। ठीक है, तो जिस प्रकार से विधायक का संबंध विधानसभा से है, वैसे ही सरपंच का संबंध है वो पंचायत से है। अच्छे समझ में आ गया होगा। यानी सरपंच होता है वो ग्राम पंचायत का होता है, ग्राम का नहीं। ग्राम है वह राजस्व ग्राम, आजकल जिसको रेवेन्यू विलेज कहते हैं, उसे ग्राम कहेंगे। ठीक है, तो सरपंच का संबंध पंचायत से है। ऐसे सवाल आजकल एग्जाम में बहुत आते हैं, इसलिए आप सभी इनका विशेष रूप से ध्यान रखें और इनका अभ्यास करते रहें तो आप इसको अच्छे से सही कर पाएंगे। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है, कार का संबंध जिस प्रकार पेट्रोल से, आपको पता है कि कार होती है वो पेट्रोल से चलती है। आपके दिमाग में ये भी आ रहा होगा कि भाई कार तो डीजल से भी चलती है, लेकिन यहाँ अपने को वो नहीं लेना है। अपने को तो ये इस सवाल को मद्देनजर रखते हुए देखना है कि जिस प्रकार कार पेट्रोल से चलती है वैसे ही बस किससे चलेगी। तो बस कंडक्टर से चलेगी क्या? नहीं, कंडक्टर का काम किराया लेना है। बस ड्राइवर से चलेगी क्या? बस ड्राइवर से तो चलेगी, लेकिन ड्राइवर पेट्रोल की तरह काम नहीं करेगा। ड्राइवर अंदर बैठ जाए और बस के अंदर पेट्रोल जैसे कार में डालते हैं वैसे ही बस के अंदर डालने वाली चीज नहीं डालें तो ड्राइवर चला पाएगा क्या? बिल्कुल नहीं। कोयला, कोयला से भी बस नहीं चलती है, क्योंकि कोयले से ट्रेनें वगैरह तो चलती है, लेकिन बस कोयले से चलने वाली नहीं है। जिस प्रकार कार में पेट्रोल डाला जाता है वैसे बस के अंदर क्या डाला जाता है भाई? डीजल। यानी जो संबंध कार का पेट्रोल से है वही संबंध बस का डीजल से है। आपको इस सवाल को दोबारा समझने की शायद जरूरत नहीं है, अच्छे से समझ में आ गया होगा कि जिस प्रकार कार पेट्रोल से संबंधित है वैसे ही बस है वो डीजल से संबंधित है। चलिए चलते हैं अगले सवाल की ओर।
अगला सवाल है घर रहना, तो स्टेडियम में क्या होगा? घर के अंदर अपन क्या करते हैं भाई? रहते हैं। घर के अंदर क्या करते हैं? रहते हैं। ठीक है, तो इसी प्रकार स्टेडियम के अंदर क्या करेंगे? घूमना, खेलना, बैठना, सोना। अब आपको पता होगा घूमते किसमें है? पार्क में। घूमने वाले स्थान का नाम पार्क होता है। और जैसे देखते हैं अपन खेलना, तो खेलना स्टेडियम में होता है। आप देखते हैं कि क्रिकेट का मैच चल रहा हो, फुटबॉल का मैच चल रहा हो, ठीक है, तो वो सारे स्टेडियम के अंदर होते हैं। बैठना, तो बैठना तो बेंच पर होता है, या माना कि आप बेंच पर बैठते हैं या पार्क के अंदर भी टहलने जाते हैं तो आराम करने के लिए बैठ सकते हैं, लेकिन स्टेडियम बैठने का काम नहीं है। स्टेडियम के अंदर काम है वो खेलना है। सोना, ये आप घर पे सो सकते हैं और कहीं जगह भी सो सकते हैं, लेकिन स्टेडियम में जाकर के आप सोते नहीं। तो जिस प्रकार से घर के अंदर रहना है वैसे ही स्टेडियम के अंदर खेलना है। वैसे ही स्टेडियम के अंदर क्या है भाई? संबंध है खेलना है। जो घर का संबंध रहने से है वही संबंध स्टेडियम का खेलने से है। ठीक है, तो चलिए अगले सवाल की ओर चलते हैं। आपको वही संबंध ध्यान रखना है जो पहले चीज में दिया गया है। जैसे अच्छा का संबंध बुरा से है, आपको पता है कि अच्छा का उल्टा क्या होगा? बुरा। तो छत, छत का उल्टा क्या होगा? छत आप देखा होगा मकान के अंदर छत कहाँ होती है? ऊपर। तो नीचे क्या होता है? वही उसका उल्टा होगा। जिस प्रकार से अच्छा का उल्टा बुरा है वैसे ही छत का उल्टा क्या होगा? तो छत ऊपर होती है मकान के, आप नीचे देखेंगे मकान में तो आपको क्या मिलेगा? दीवारें। दीवारें तो आपको साइड में मिलेगी। खंभे, खंभे भी आपको अलग अलग दूर जगह जगह मिलेंगे, लेकिन साइड में मिलेंगे। फर्श, आपने देखा होगा कि फर्श है वो छत के बिल्कुल विपरीत, यानी छत ऊपर और फर्श नीचे होता है। खिड़कियां भी साइड में मिलेगी। तो इसका मतलब जो संबंध अच्छे का बुरे से है वही संबंध छत का किससे है भाई? फर्श से है। अच्छे समझ में आ गया होगा कि जिस प्रकार से अच्छा बुरे से संबंधित है वैसे ही छत फर्श से संबंधित है। अच्छा का उल्टा बुरा और छत का उल्टा फर्श। चलो अगले सवाल की ओर चलते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल। हमेशा bstc के एग्जाम में तो आता ही आता है, पीटीटी, पुलिस आदि के एग्जाम में भी कई बार आ चुका है। पुलिस एग्जाम 2011, 2013 के अंदर ये सवाल बार बार आया है और हमेशा आता है क्योंकि इसके अंदर कंफ्यूजन सबसे ज्यादा होता है। तो चलिए अपने सवाल की ओर बढ़ेंगे।
शेर माद में रहता है, शेर के रहने का स्थान है वो क्या है? माद है। यानी शेर के रहने का स्थान वो माद है। वैसे ही खरगोश के रहने का स्थान क्या है? अपने को देखना है कि जिस प्रकार शेर माद में रहता है वैसे ही खरगोश किस में रहता है? छेद में। छेद तो आपने देखा होगा कि छोटा सा होता है, इसके अंदर खरगोश कैसे रह सकता है? गड्ढे में, गड्ढे में भी खरगोश रह सकता है। बिल में, बिल में भी खरगोश रह सकता है। खाई में, खाई में भी खरगोश रह सकता है। लेकिन जो सवाल का उत्तर बार बार सही माना गया है वो है कि गड्ढे के अंदर गड्ढा खोदा हुआ है तो खरगोश रह जाएगा, खाई खोदी हुई तो खरगोश बैठ जाएगा, लेकिन खरगोश है वो बिल के अंदर बिल बना करके रहता है। खरगोश है वो बिल बना करके रहता है, इसलिए खरगोश का संबंध बिल से है। और इसको आप बिल्कुल महत्वपूर्ण अंडरलाइन करके रखिए, क्योंकि ये सवाल आपके एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज्यादा है। ये सवाल बार बार आते रहते हैं। ठीक है, तो समझ में आ गया, जिस प्रकार शेर के रहने का स्थान मांद है वैसे ही खरगोश के रहने का स्थान है वो बिल है। चलो अगले सवाल की ओर चलते हैं। अगला सवाल है अपना धुआं। धुएं से क्या होता है भाई? प्रदूषण होता है। धुएं से क्या होता है? प्रदूषण। वैसे ही विनाश किससे होता है? इस बार सवाल पहले पूछ लिया, यानी प्रदूषण की तरह विनाश तो दिया हुआ है, जो रिजल्ट आता है वो पहले दिया हुआ है कि धुआं करेंगे तो प्रदूषण होगा, वैसे ही क्या करेंगे तो विनाश होगा। अब अपने को इसको समझना है। विजय प्राप्त करेंगे तो विनाश होगा? बिल्कुल नहीं। विजय प्राप्त करेंगे तो क्या होगा? खुशी होगी। ठीक है, या माना कि मेहनत करेंगे तो विजय प्राप्त होगी, वो अलग बात है। संधि, संधि यानी समझौता कर लेंगे तो विनाश का मतलब आप अच्छे से समझ रहे होंगे। विनाश का मतलब है नुकसान उठाना, विनाश का मतलब है नुकसान होना। तो यदि आप संधि कर लेंगे, संधि का मतलब है समझौता। यदि अपन राजीनामा कर लेंगे, जिसको कहते हैं समझौता या राजीनामा, तो विनाश होगा क्या? नुकसान होगा क्या? बिल्कुल नहीं। तो इसका मतलब विजय नहीं हो सकता, संधि नहीं हो सकता। शांति, शांति का मतलब ही वही है कि समझौता कर लें, शांति कर लें, लड़ाई झगड़ा नहीं करें, तो नुकसान होगा क्या? विनाश होगा क्या? बिल्कुल नहीं। तो विनाश कारक कौन सी चीज है? युद्ध। यानी अपन यदि युद्ध कर रहे हैं तो ये विनाश का मूल स्रोत है। तो जिस प्रकार धुआं से प्रदूषण होता है वैसे युद्ध से विनाश होता है। तो अपना सही उत्तर क्या हो जाएगा? युद्ध सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अच्छे समझ में आ गया होगा कि जिस प्रकार से धुआं प्रदूषण फैलाता है वैसे युद्ध है वो विनाश फैलाता है। युद्ध है वो विनाशकारी होता है, विनाश करता है। आपने देखा ही होगा विश्व युद्ध, टू यानी दूसरा विश्व युद्ध, अमेरिका के द्वारा परमाणु हथियार से जो युद्ध किया गया था और जापान के अंदर इतना विनाश हुआ था कि जापान आज भी उबर नहीं पाया है। तो आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि जिस प्रकार से धुआं प्रदूषण फैलाता है वैसे युद्ध विनाशकारी होता है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल है अपना फल केला। फल के अंदर क्या आता है? केला, यानी केला एक फल है। वैसे स्तनपायी क्या है? तो आपको सबसे पहले तो समझना पड़ेगा कि स्तनपायी होता क्या है। स्तनपायी का मतलब है जिसके थन होते हैं। समझ में आ रही बात? स्तनपायी का मतलब है जिसके थन होते हैं। जाके ना आप स्थानीय भाषा में हमारे इधर बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर, मारवाड़ के अंदर जिसको हंसड़ भी बोलते हैं, ठीक है। तो स्तनपायी यानी थन, थन किसके होते हैं? जिस प्रकार से फल के अंतर्गत केला आता है वैसे स्तनपायी यानी थनों वाले में कौन आएगा? जानवर? बिल्कुल नहीं, क्योंकि जानवर के अंदर तो आप देखेंगे कि बहुत सारे थन वाले भी आते हैं और बिना थन वाले भी आते हैं, इसलिए जानवर इसका सही उत्तर नहीं होगा। आपने देखा होगा गाय दूध देने का मुख्य काम है इनका, और गाय है वो स्तनपायी के अंतर्गत आएगी। आपने देखा होगा सांप, लेकिन सांप के स्तन नहीं होते हैं, इसलिए स्तनपायी नहीं है, यानी इसके थन नहीं होता है। थन का मतलब है दूध देने का स्थान, ठीक है। और बैल के भी आपने कभी थन नहीं देखे होंगे, स्तन नहीं देखे होंगे। तो आपको सीधा सा आंसर मिल जाएगा कि जिस प्रकार फल के अंतर्गत केला आता है वैसे स्तनपायी के अंतर्गत क्या आएगी? गाय आएगी। तो स्तनपायी के अंदर अपना सही उत्तर क्या हो गया? गाय हो गया, ठीक है। चलो अगले सवाल की ओर चलते हैं। ऐसे भी सवाल पूछे जाते हैं, जो संबंध रोटी का गेहूं से वही संबंध ईंट का किससे है। जिस प्रकार रोटी बनती है वो किससे बनती है भाई? गेहूं से। तो ईंट किससे बनेगी? ये रोटी का संबंध गेहूं से, आप अच्छे समझ गए होंगे कि रोटी बनती है, ईंट है और रोटी दोनों एक समान है, ठीक है। या जैसे ईंट है वैसे ही रोटी है, यानी रोटी बनी गेहूं से, वैसे ही ईंट किससे बनेगी? तो भवन है वो तो ईंटों से बनता है, लेकिन ईंट भवन से नहीं बनती, मिट्टी से। आपको पता है ईंट होती है वो मिट्टी से, गारे से या पत्थरों को मिला करके बनाई जाती। आग से बिल्कुल नहीं, कई ईंटें होती है वो आग से गर्म की जाती है, लेकिन रोटी भी तो आग से गर्म की जाती है, इसलिए इसका ये सही उत्तर नहीं होगा। लोहे से, तो ये बिल्कुल ही गलत उत्तर है। तो अपना सही उत्तर हो गया वो क्या हो गया? मिट्टी से। जो संबंध रोटी का गेहूं से है वही संबंध ईंट का मिट्टी से होगा। आपको सवाल को अच्छे से समझना है कि रोटी बनती है गेहूं से, ईंट किससे बनेगी, तो आपको सीधा सा आंसर मिल जाएगा कि ईंट बनेगी वो मिट्टी से बनेगी, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आए तो कमेंट करके जरूर बताएं। चलो अगले सवाल की ओर चलते हैं। जिस प्रकार से मकान का संबंध किराए से, जिस प्रकार से मकान अपन बना करके किसी किराएदार को देते हैं तो वो हमें क्या देता है? किराया। वैसे ही कौन सी चीज अपन देते हैं तो हमें क्या मिलता है, वही संबंध अपने को ढूंढना है। जिस प्रकार मकान का किराया बनता है उसी प्रकार मकान तथा दुकान बिल्कुल नहीं, क्योंकि मकान का तो क्या होना चाहिए था? किराया। पूंजी तथा ब्याज, आप देख रहे होंगे अपन पैसे किसी को उधार देते हैं उसका अपने क्या मिलता है? ब्याज मिलता है। जिस प्रकार मकान किराए पे देते हैं तो किराया मिलता है, वैसे ही पूंजी का अपने को ब्याज मिलता है। लेकिन अभी अपने अगले सवाल देख लेते हैं। देनदार तथा लेनदार, ये तो दोनों आपस में संबंधित हैं, लेकिन मकान और किराए की तरह नहीं है। देनदार यानी देने वाला, लेनदार यानी लेने वाला। लेकिन देनदार के ऊपर लेनदार थोड़ा ही आएगा। जिस प्रकार से पूंजी के ऊपर ब्याज मिलता है, मकान के ऊपर किराया मिलता है, वैसे ही देनदार और लेनदार संबंधित नहीं है। क्लर्क तथा वेतन, क्लर्क को वेतन तो मिलता है लेकिन ये ऊपरी आमदनी नहीं है। यानी मकान का किराया है वो ऊपरी आमदनी है, पूंजी का ब्याज है, पूंजी के ऊपर ब्याज मिलता है, मकान का किराया मिलता है, वैसे क्लर्क का वेतन नहीं मिलता, क्लर्क को वेतन मिलता है। तो इसका अपना सही उत्तर हो जाएगा, वो हो जाएगा पूंजी तथा ब्याज। यानी जिस प्रकार मकान को किराएदार को देने पर किराया मिलता है, वैसे ही पूंजी किसी को देने पर हमारे को ब्याज मिलता है। ठीक है, अच्छे समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अंदर आपको देखना है कि खेलों के नाम लिखे हुए हैं, हॉकी, टेनिस तथा गोल्फ। क्या क्या लिखा है? हॉकी, टेनिस तथा गोल्फ। और नीचे भी खेलों के नाम, इस तरह के सवाल भी आते हैं। हॉकी, टेनिस तथा गोल्फ लिख दिया, नीचे लिख दिया कबड्डी, बास्केटबॉल, फुटबॉल, क्रिकेट। अब आप देखेंगे भाई ये तो सारे खेलों के नाम है। हॉकी भी एक खेल है, टेनिस भी एक खेल है, गोल्फ भी एक खेल है, कबड्डी भी एक खेल है, बास्केटबॉल भी एक खेल है, फुटबॉल भी एक खेल है और क्रिकेट भी एक खेल है। तो अब इसके अंदर अपन अलग कैसे करें कि इन चारों में से कौन सा सही उत्तर है? तो आपको इन खेलों का, खेलों की जानकारी होनी चाहिए। हॉकी किससे खेलते हैं भाई? एक गेंद और एक बैट टाइप जो भी माना कि वो हॉकी की स्टिक जिसको कहते हैं होती है, इससे खेल लेंगे अपन हॉकी। वैसे ही टेनिस है, वो भी जिस प्रकार से टेनिस का एक बल्ला होता है और गेंद होती है। गोल्फ है, गोल्फ के अंदर भी एक गेंद और एक स्टिक होती है। तो टेनिस के अंदर, हॉकी के अंदर और गोल्फ तीनों के अंदर कॉमन चीज है, वो है कि तीनों के अंदर गेंद होती है और स्टिक होती है। तो अब अपन को इन चार खेलों के अंदर देखना है कि कौन से के अंदर गेंद और एक स्टिक या माना कि ऐसी कोई छड़ी की जरूरत पड़ती है, छड़ी टाइप माना कि उस चीज की जरूरत पड़ती है। कबड्डी के अंदर आपने देखा होगा किसी भी सहायक सामग्री की आवश्यकता नहीं होती। इसका मतलब अपना कबड्डी सही ऑप्शन नहीं है। बास्केटबॉल के अंदर गेंद की आवश्यकता होती है, लेकिन स्टिक या माना कि बैट टाइप ऐसी कोई आवश्यकता नहीं पड़ती। ठीक है, फुटबॉल, फुटबॉल के अंदर भी एकमात्र गेंद की जरूरत पड़ती है और माना कि वो पोल वगैरह लगे होते हैं, लेकिन यहाँ अपने को संबंध सेम देखना है कि किसके अंदर गेंद और स्टिक जैसा संबंध है। क्रिकेट, इसके अंदर आपने देखा होगा कि स्टिक की तरह बैट का इस्तेमाल किया जाता है और गेंद का इस्तेमाल किया जाता है। तो अपना सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, क्रिकेट। जिस प्रकार हॉकी, टेनिस और गोल्फ है वैसा ही संबंध क्रिकेट से है। यानी हॉकी, टेनिस, गोल्फ और क्रिकेट, इन चारों के अंदर गेंद और स्टिक या बैट का प्रयोग किया जाता है। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ये वर्गीकरण अपन कैसे आसानी से कर सकते हैं। अब आखिरी सवाल की ओर बढ़ते हैं। आम, संतरा, केला। आपने देखा होगा आम भी एक फल का नाम है, संतरा भी एक फल है, केला भी एक फल है। अब आपको देखना है इन चार ऑप्शन में से कि तीन ये फल है तो अपने को चौथा भी क्या ढूंढना है, फल ढूंढना है। तो चलो चौथा फल क्या हो सकता है अभी, ककड़ी, ये क्या है, एक सब्जी है, फल नहीं है। बैंगन, ये भी एक क्या है, सब्जी है, ये भी फल नहीं है। लौकी, ये भी सब्जी है, ये भी एक फल नहीं है। अब आता है खरबूजा, ये क्या है, खरबूजा फल के अंतर्गत आता है। खरबूजा किसमें आता है भाई, फल में। तो अपना सही उत्तर क्या हो जाएगा, खरबूजा। अब मारवाड़ी लोग इधर खरबूजे को सब्जी के रूप में भी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी खरबूजा फल में ही आएगा, इसलिए अपना सही उत्तर होगा वो खरबूजा ही होगा। ककड़ी, बैंगन और लौकी ये तीनों होती है सब्जियां और खरबूजा है फल, जबकि ऊपर आम, संतरा और केला भी फल दिए हुए हैं। तो इसके जैसे बहुत सारे सवाल आ सकते हैं। हो सकता है सवाल की जगह ऊपर तीन सब्जियों का नाम आ जाए, तो अपने को नीचे दिए हुए ऑप्शन में से सब्जी छांट करके लिखनी है। ऊपर जो संबंध दिखाया गया हो सवाल में, वही संबंध अपने को वर्गीकरण के अंदर, सादृश्यता के अंदर सेम टू सेम संबंध ढूंढने का प्रयास करना होता है। ठीक है, तो इस तरह से आपके BSTC, PTET, पुलिस के एग्जाम में ऐसे दो से तीन सवाल आते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी। कोई कमी रह गई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और Anil classes YouTube चैनल को Subscribe ज़रूर करें। Anil classes YouTube चैनल को ज़रूर Subscribe करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे आपको आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन मिल सके। बहुत जल्दी हम ब्लैक वाइट बोर्ड पे क्लास लेना स्टार्ट कर रहे हैं, वो क्लासें भी आपको बहुत जल्दी दिखाई देगी। तो आप ऐसा सब्सक्राइब बटन आपको कहीं दिखाई दे रहा होगा, जैसे ही आप Anil Classes सर्च करेंगे आपको यूट्यूब चैनल पर ऐसा सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा, वो दबाएं और बेल आइकन दबाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।